नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल मनी और डिजिटल न्यूज़ MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं TTML स्टॉक के बारे में। सो गाइस, फिलहाल अगर देखा जाए तो दोस्तों लास्ट मार्केट सेशन पर मार्केट में तेज़ी काफ़ी अच्छी इंक्रीज हुई थी, जंप काफ़ी अच्छा देखने को मिला था और जो ग्रीन सिग्नल था वो भी काफ़ी अच्छा देखने को हम लोग को नजर आया था। तो फिलहाल अभी के टाइम दोस्तों मंडे को किस प्रकार की मार्केट ओपनिंग नज़र आ सकती है और फिलहाल दोस्तों अभी के टाइम कौन से टर्म में प्रॉफिट अच्छे खासे इंक्रीज होने वाले हैं, लॉन्ग टर्म में या शॉर्ट टर्म में। दोस्तों साथ ही साथ अभी के टाइम किस प्रकार की जो है कंपनी के फंडामेंटल देखने को मिल रही हैं और कंपनी के फ्यूचर टारगेट किस प्रकार के देखने को मिलने वाले हैं और कंपनी के कर्ज को लेकर क्या अपडेट होने वाली है। <clears throat> तो दोस्तों फिलहाल अगर प्राइस देखा जाए तो नवासी रुपये पर लास्ट सेशन पर दोस्तों क्लोजिंग देखने को नजर आई थी और जो जंप नजर आया था वो दोस्तों लगभग बानवे रुपये तक देखने को नजर आया था। देखा जाए तो इक्यानवे रुपये पचानवे पैसे तक की जो बड़ी जंप थी वो लास्ट मार्केट सेशन पर हम लोग को देखने को नजर आई थी। जो जंप काफ़ी अच्छा देखने को मिला वो काफ़ी बेटर रहा। पर अभी टाइम लास्ट पिछले पाँच दिनों की अगर बात की जाए तो लास्ट पिछले पाँच दिनों में दोस्तों उतार चढ़ाव भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले, बम्प और डंप का जो खेल था वो भी काफ़ी ज़्यादा देखने को नजर आया और जो ज़्यादातर जो देखने को नजर आया कि ऑपरेटर्स का जो गेम था वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव पिछले पाँच दिनों के अंदर देखने को नजर आया। तो इस बीच अगर देखा जाए तो लास्ट एक महीने में दोस्तों जो उतार चढ़ाव थे वो भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं, क्योंकि दोस्तों पिचासी रुपये पचपन पैसे से मार्केट जो जंप हुआ वो यहाँ पे देखने को नजर आया छियासी रुपये पिचहत्तर पैसे तक। फिर वापस यहाँ पे गिरावट हुई दोस्तों, वापस यहाँ तेज़ी यहाँ पे इंक्रीज होती हुई देखने को नजर आई नवासी रुपये पिचासी पैसे तक मार्केट में जो तेज़ी थी वो इंक्रीज होती हुई देखने को मिली। फिर गिरावट नजर आई, ऑपरेटर्स का गेम काफ़ी अच्छा हुआ और फिर देखने को मिला कि दोस्तों जो एकदम से जो एक जो तेज़ी है वो नब्बे रुपये पैंसठ पैसे को यहाँ पे क्रॉस करती हुई नजर आई। फिर लगातार कंटिन्यूसली गिरावट हुई और पिचासी रुपये अस्सी पैसे तक मार्केट डूबा और उसके बाद अब देखा जाए तो लगातार तेज़ी इंक्रीज हो रही है। तो फिलहाल दोस्तों जहाँ तक मैंने आप लोग को पता था कि जो गिरावट की जो प्राइस है वो यहाँ पे देखा जाए तो चौरासी से पचासी रुपये तक यहाँ पे जो है गिरावट जा सकती है और उसी लेवल पर दोस्तों मार्केट गिरकर वापस यहाँ पे रिकवर होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों मेरी एनालिसिस में जो प्राइस आप लोग एवरेज जो बताया था उसी प्राइस एवरेज पर जो लास्ट क्लोजिंग थी वो भी यहाँ पे देखने को नजर आई थी। जो बाईस नवंबर के पहले जो जो डेटा था वो उसी लेवल पर गिरावट देखने को नजर आई थी। अब फिलहाल दोस्तों मंडे की बात की जाए तो मंडे को दोस्तों एक बार फिर से बड़ी जो बुलिश रैली है वो आप लोग को देखने को नजर आने वाली है। रीजन ये देखने को लगातार नजर आया कि दोस्तों मार्केट तो अच्छा खासा सुधार पर कुछ देखने को मिला ही, पर यहाँ पे देखने को नजर आया कि दोस्तों लगातार जो मार्केट में बाइंग ऑर्डर है वो कंटिन्यूसली काफ़ी अच्छे देखने को नजर आया है। तो इसी के चलते जो अगर लगातार जो बाइंग ऑर्डर यहाँ पे बढ़ रहा है और मार्केट में तेज़ी इंक्रीज अगर हो रही है तो फंडामेंटल में जो इंप्रूवमेंट है वो भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को नजर आने वाला है। और फिलहाल दोस्तों बात की जाए कंपनी के कर्ज की तो दोस्तों कंपनी का जो कर्ज है उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो अब इस कर्ज की अगर देखा जाए तो कर्ज कंपनी का आने वाले दोस्तों दो साल के अंदर टोटल जो है कर्ज मुक्त यहाँ पे कंपनी होती हुई देखने को नजर आ जाएगी। लास्ट रिजल्ट के ऊपर भी कंपनी ने काफ़ी अच्छा जो कर्ज है वो यहाँ पे कम किया है और फिलहाल देखा जाए तो कंपनी ने फंडामेंटल में जो इंप्रूवमेंट है वो भी काफ़ी अच्छा देखने को बेटर नजर आया है। तो ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फिलहाल मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगा कि फिलहाल दोस्तों अगर आप बाय भी नहीं कर रहे हैं तो दोस्तों आप जितना हो सके अगर पेशेंस के साथ अगर आप होल्ड रखते हैं तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट जो है आप लोग को लॉन्ग टर्म में बनने वाला है बजाय शॉर्ट टर्म के। रीज़न ये रहने वाला है कि लॉन्ग टर्म में दोस्तों कंपनी का कर्ज कम हो जाएगा प्राइस में अच्छी खासी रिकवरी हो जाएगी और फंडामेंटल में इंप्रूवमेंट जो है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल आप जितना हो सके होल्ड यहाँ पे रख सकते हैं। फिलहाल मैं आप लोगों को बेसिक जानकारी की और बेसिक फंडामेंटल की ओर लेकर चलो, उससे पहले बता दूँ चैनल पर नए हो तो दोस्तों चैनल को जो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। और दोस्तों फिलहाल अगर कंपनी के फंडामेंटल्स की अगर बात की जाए दोस्तों कंपनी का जो मार्केट कैप है अभी के टाइम देखने को सत्रह हज़ार तीन सौ निन्यानवे करोड़ का अभी टाइम देखने को मिलने वाला है। इसी बेसिक पर अगर देखा जाए तो दोस्तों कंपनी का जो कर्ज था, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास जो कर्ज था उन्नीस हज़ार नौ सौ सोलह करोड़ अभी टाइम कंपनी का कर्ज रहने वाला है। पर इस बीच अगर देखा जाए तो लास्ट रिजल्ट में जो सुधार कंपनी में इंपॉर्टेंट जो सुधार कंपनी में होने चाहिए थे वो यहाँ पे देखने को नजर आया कि कंपनी की प्रॉफिट की ग्रोथ में सुधार काफ़ी अच्छा रहा है, क्योंकि दोस्तों पिछले टाइम जो प्रॉफिट की ग्रोथ थी वो लगभग देखा जाए तो 23 से 25 प्रतिशत के आसपास यहाँ पे नेगेटिव जा चुकी थी। सेल्स की ग्रोथ जो पिछले टाइम दोस्तों उन्नीस प्रतिशत गिर चुकी थी, उसमें देखा जाए तो पॉजिटिविटी ऑलरेडी लास्ट रिजल्ट के ऊपर आ चुकी है। और फिलहाल देखा जाए तो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग और पब्लिक होल्डिंग, ये दोनों दोस्तों जो चारों के चारों सेगमेंट इनमें कोई सुधार देखने को नजर नहीं आया। पर अभी टाइम सेल्स की ग्रोथ में काफ़ी अच्छी जो सुधार यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो आने वाले रिजल्ट के अंदर भी कंपनी अपना जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर यहाँ पे कर सकती है। और वर्तमान में अगर देखा जाए तो कंपनी नंबर वन, नंबर वन के बजाय दोस्तों आप लोग को फर्स्ट टाइम कंपनी पाँचवें नंबर पर जो देखने को मिल रही थी, नंबर चार पर ऑलरेडी आ चुकी है। तो फिलहाल तेजी काफ़ी अच्छी इंक्रीज होती हुई भी देखने को मिली है। फंडामेंटल में जो इंप्रूवमेंट है वो ऑलरेडी सचमुच में यहाँ पे देखने को नजर आया। तो कंपनी चौथे नंबर पर ऑलरेडी आ चुकी है अपने सेगमेंट के अंदर, लगातार तेजी इंक्रीज होती हुई भी देखने को मिलने वाली है। और आप लोग को पता होगा कि लास्ट रिजल्ट पर कंपनी को लॉस हुआ था, पर कंपनी ने कर्ज काफ़ी कम किया है। और फिलहाल वर्तमान में अगर देखा जाए तो कंपनी की सेल्स जो बढ़ती हुई नजर आने वाली है कि दोस्तों मार्च दो हज़ार तेईस तक अगर डेटा अगर कलेक्ट किया जाता है तो कंपनी का ग्यारह सौ छह करोड़ की सेल यहाँ पे देखने को मिलती है। वर्तमान में ग्यारह सौ चौंतीस करोड़ के आसपास की जो सेल है वर्तमान के अनुसार जो डेटा का एक साल का अनुसार जो डेटा है उसमें सेल बढ़ती हुई नजर आ रही है। फिलहाल दोस्तों आपकी नज़र में इस शेयर की और कोई बेसिक जानकारी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों जो भी चैनल पर नया है चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, ऐसे करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna। Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।